हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस लर्निंग प्लेटफॉर्म bscbiowallah में। स्टूडेंट, आज इस लेक्चर में मैं आपको ग्राउंड नट या फिर जिसको आप लोग गांव की भाषा में मूंगफली या फिर जनरली पीट नट ऑयल बोला जाता है, इसी के बारे में आज हम आपसे डिस्कस करेंगे। ठीक, इसी के बारे में आज हम आपसे डिस्कस करेंगे कि कोकोनट, सॉरी Groundnut oil क्या होता है, मूंगफली क्या का ऑयल क्या है। तो ये सारी तीनों चीज़ें एक ही है, ठीक, बस नाम अलग अलग है। ठीक, ग्राउंड नट को मूंगफली भी बोला जाता है, peat nut, peanut, sorry peanut, P E A, peanut oil भी बोला जाता है। ठीक, तो आप लोग समझिए कि जो आपका कोकोनट, सॉरी बार बार कोकोनट का नाम आया है तो ये ग्राउंड नट है। ठीक, प्रीवियस क्लास में मैंने आपको कोकोनट के बारे में बताया था, तो वही सारी चीज़ें बार बार जुबा पे आ जा रही है। तो ग्राउंड नट जो होता है आपका, ये एक प्रकार का ऑयल है, तेल है। ठीक, जो क्या होते हैं उसके सीड से प्राप्त की जाती है, यानी कि उसके नट से। सीड को नट बोला जाता है ऑयल के केस में। ठीक, तो मूंगफली का जो ऑयल होता है, नट का ऑयल होता है, उसी के बारे में यहाँ पे समझना है आपको। ठीक, यानी कि जो प्रीवियस क्लासेस चली थी मैंने आपको वहाँ पे किस चीज़ के बारे में बताया, ग्राउंड नट, उसके पहले मस्टर्ड के बारे में बताया था। तो ये आपकी ऑयल की सीरीज चलती आ रही है। अब इसके बाद मूंगफली हो गया, फिर हम आपको अगला लेक्चर में कैस्टर ऑयल के बारे में बताएंगे, जिस प्रकार से आपका Oil yielding plant खत्म हो जाएगा। फिर आपको हम लोग एक नए टॉपिक पढ़ाएंगे जिसमें होगा शुगर के बारे में, ठीक, या फिर स्टार्च के बारे में आपको बताया जाएगा। जो भी होगा अगले लेक्चर में आपको बताया जाएगा। ठीक, तो आइए स्टार्ट करते हैं ग्राउंड नट क्या होता है। तो पहले समझ लेंगे कि हमको इस ग्राउंड नट में क्या-क्या पढ़ना होगा। पहले हम लोग समझेंगे इसका बॉटनिकल नेम, किस फैमिली से बिलोंग करता है, ऑयल को कैसे निकाला जाता है, इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती है और इसके यूजेस क्या है। इतनी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे बताई जाएगी। तो आपको पता है कि जो आपका ग्राउंड नट होता है, जिसको हम लोग नारियल, सॉरी मूंगफली बोल देते हैं, ठीक, इसका जो बॉटनिकल नेम होता है वो एरेचिस हाइपोजीना होता है, ठीक, हाइपोगाइना होता है, ठीक, सॉरी हाइपोजियाना होता है, ठीक, जियाना होता है, ठीक। तो ये हाइपोजिया जो है, हाइपोजिया, ठीक, प्रोनाउंसिएशन सबका अलग अलग हो जाता है। तो आर्चिस, ठीक, एराकिस हाइपोजिया जो है ये, ये किस फैमिली से बिलोंग करता है, यानी कि ग्राउंड नट, ये आपके लेग्यूमिनेसी फैमिली से बिलोंग करता है।
जो लेग्यूमिनेसी है ये पुराना नेम है इस फैमिली का, जिसका नया नाम क्या है, फेबेसी फैमिली है। इस फेबेसी फैमिली में बहुत सारे ऑर्डर्स आते हैं, जिसमें एक फैमिली है पैपेलियोनिएसी, वो इस प्लांट का है, यानी कि पैपेलियोनेसी प्लांट का आपका क्या है, ग्राउंड नट है। ठीक, तो ये छोटी छोटी मेन पॉइंट बातें हैं। अब देखिए जो आपका ग्राउंड नट होता है, ठीक, जो ग्राउंड नट होते हैं, ठीक, वो आप लोग देखे होंगे कि जो आपका मूंगफली होता है वो कुछ इस प्रकार से होता है, ठीक, इस प्रकार से, ठीक, इस प्रकार से हो जाते हैं, जिसपे जनरली दो या फिर मोर देन टू यानी कि फोर सीड देखने को मिल सकते हैं। रेयर केस में दो या तीन देखने को मिल, मिलता है और कभी-कभी चार सीड भी देखने को मिल जाते हैं। ठीक, आपके मूंगफली में जनरली तो दो ही सीड होते हैं, बट दो से चार भी देखने को मिल जाता है। ठीक, ये ग्राउंड नट है, क्यों? क्योंकि इसको जमीन के अंदर, भूमि के अंदर, सॉइल के अंदर इसको सोन किया जाता है, बोया जाता है। ये मोटी मोटी बात रही। ये इसका जो नेटिव प्लेस है वो क्या है, ब्राजील है। सबसे पहले ब्राजील में इस प्लांट को ग्रो कराया गया था, तो इसका जो नेटिव प्लेस हुआ वो क्या हुआ, ब्राजील हुआ। ब्राजील के साथ साथ ये क्या है, ये खरीफ की क्रॉप है। ठीक, खरीफ की क्रॉप है। ठीक, और जो इसका फ्रूट होता है जिसको हम लोग नट कहते हैं, उसमें तीन से चार सीड्स होती हैं, जिसका कमर्शियली इम्पॉर्टेंट होता है ऑयल के लिए। ठीक, यानी कि उसी सीड से ऑयल निकाला जाता है। ठीक, यानी कि उस पे, उसके ऊपर क्या होता है, छिलके लगे होते हैं, उसका हस्क लगा होता है जिसमें सीड होते हैं। एक, एक नट में, इस पूरे चीज़ को नट बोलते हैं, एक नट में तीन से सॉरी दो से चार सीड होते हैं। जनरली दो देखने को मिलता है, रेयरली तीन, और बहुत रेयर केस में चार देखने को मिल जाता है। तो ये बात रही आपके थोड़े से बेसिक बारे में। अब समझते हैं एक्सट्रैक्शन किस प्रकार से ऑयल को निकाला जाता है। ठीक, तो ऑयल को ऑब्टेन करने के लिए तो एक्सप्लेरर मशीन या फिर हाइड्रोलिक प्रेस के द्वारा इसको निकाला जाता है। प्रोडक्ट, प्रोडक्ट के रूप में ऑयल निकलता है और बाई प्रोडक्ट के रूप में ग्राउंड नट निकलता है। ठीक, तो प्रोडक्ट के रूप में इसका ऑयल और बाई प्रोडक्ट में रूप में उसके केक, यानी कि आप लोग कह सकते हैं उसके जो कि अदर पार्ट को निकाला जाता है। आगे समझते हैं इसमें कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज होती है Groundnut oil में। तो ये नॉन ड्राइंग ऑयल होते हैं, vegetable oil होते हैं, ये गोल्डन येलो कलर के देखने को मिलते हैं। ठीक, नॉन ड्राइंग ऑयल का मतलब क्या हुआ? नॉन ड्राइंग का मतलब ये हुआ, अगर आप इसको एनवायरमेंटल में रख दें किसी कंटेनर में तो इस पर किसी भी पतली लेयर का फॉर्मेशन नहीं होता, ठीक। और ये क्या एक प्रकार से vegetable oil है, ठीक। और साथ ही साथ ये गोल्डन येलो कलर के होते हैं और इसमें डिफरेंट टाइप के फैटी एसिड प्रेजेंट होते हैं, जैसे इसमें लिनोलेइक एसिड देखने को मिलता है, ठीक, स्टेरेसिक एसिड देखने को मिलता है, ठीक, लिनोलेइक एसिड, स्टेरेसिक एसिड और पाल्मिटिक एसिड देखने को मिलता है। तो इसकी प्रॉपर्टीज हो गई। बात करते हैं इसके यूजेस की, तो जो इसका ऑयल होता है जब इसको फिल्टर किया जाता है तो इसका उपयोग हम लोग रिफाइंड के रूप में, रिफाइंड ऑयल के रूप में करते हैं, जिसको हम लोग एडिबल यानी कि खाने के उपयोग में, भोजन के रूप में यूज करते हैं, कुकिंग के उपयोग में करते हैं। नेक्स्ट यूज क्या है इसका? इसका उपयोग शॉप यानी कि साबुन, सेविंग क्रीम और ग्लिसरीन, ग्लिसरीन एक कॉस्मेटिक प्रोडक्ट है, उसका बना, उसको बनाने में किया जाता है, ठीक। यानी कि शॉप साबुन को, सेविंग क्रीम को और ग्लिसरीन को बनाने में किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट आता है आपका तीसरा पॉइंट जो है, जो ग्राउंड नट केक है यानी कि जो उसका केक होता है उसका उपयोग कैटल फूड के लिए किया जाता है, ठीक, जानवरों के जो है कि चारे के रूप में किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट, फोर्थ पॉइंट क्या है, तो इसका जो कह सकते हैं आपकी, अ, जो वेजिटेबल होता है, ये जो ग्राउंड नट होते हैं ये वेजिटेबल घी के रूप में उपयोग किए जाते हैं, ठीक, यानी कि हाइड्रोजिनेशन प्रोसेस के द्वारा, ठीक, जो इसका ऑयल होता है इसको मैन्युफैक्चर किया जाता है Groundnut oil को, ठीक, वेजिटेबल घी में, ठीक, यानी कि जो आपका इसका वेजिटेबल घी है, ठीक, इस Groundnut oil को मैन्युफैक्चर किया जाता है और वेजिटेबल घी को ऑब्टेन किया जाता है, ठीक। तो किसके द्वारा किया जाता है? हाइड्रोलिक प्रोसेस के द्वारा। तो ये आपके जो है कि Groundnut oil के बारे में रहा, जिसमें मैंने आपको क्या क्या बताया, इसके बॉटनिकल नेम के बारे में बताया, साथ ही साथ मैंने उसकी फैमिली के बारे में बताया कि यह किस फैमिली से बिलोंग करता है, इसका नेटिव प्लेस क्या है, ये कौन सी क्रॉप है, इसके सीड में यानी कि इसके जो इसका जो कंप्लीट नट होता है, ठीक, फ्रूट होता है जिसको हम लोग कह सकते हैं, उसमें कितने सीड्स होते हैं, किस प्रकार से ऑयल को एक्सट्रैक्ट किया जाता है सीड से, नट से। उसके बाद बताया कि इसकी क्या क्या प्रॉपर्टीज़ होती हैं और इसके यूजेस के बारे में मैंने आपको अच्छे तरीके से समझाया, ठीक। अब अगला जो लेक्चर होगा उसमें आपको कैस्टर ऑयल के बारे में, कैस्टर ऑयल के बारे में बताया जाएगा, जो एक नॉन एडिबल ऑयल है, ठीक, जो खाने में उपयोग नहीं किया जाता है। अभी तक मैंने जितने ऑयल के बारे में बताया था, चाहे वो मस्टर्ड हो, चाहे वो कोकोनट का ऑयल हो, वो चाहे वो ग्राउंडनट का ऑयल हो, तीनों कैसे कैसे थे, एडिबल थे, खाने योग्य थे। बट ये जो आपका कैस्टर का ऑयल है, जिसको हम लोग रेड़ का तेल बोलते हैं, इसका उपयोग एडिबल यानी कि खाने में नहीं किया जाता है क्योंकि इस पर डिफरेंट टाइप के केमिकल्स होते हैं, ठीक। तो इसका उपयोग हम लोग अदर प्लेस पे करते हैं, वो आगे आपको बताया जाएगा, ठीक। तो ये रही आपके किसके बारे में, आज आपके एक नए ऑयल के बारे में, ग्राउंडनट के बारे में, ठीक। तो चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में। अगले लेक्चर में जो हमारी आपसे मुलाकात कैस्टर ऑयल के साथ होगी, जो एक नॉन एडिबल ऑयल है, ठीक। हर टॉपिक की तरह इसमें भी आपका बॉटनिकल नेम बताया जाएगा, फैमिली बताया जाएगी, एक्सट्रैक्शन ऑफ ऑयल बताया जाएगा, प्रॉपर्टीज़ बताई जाएगी और यूजेज को बताया जाएगा, ठीक। और एक मेन पॉइंट, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको डेली के डेली नोटिफिकेशन मिलते रहे। और BSc 4th semester के साथ साथ सेकेंड सेमेस्टर की भी क्लासेस चलती है। आप अपने दोस्तों, अपने मित्रों और जूनियर स्टूडेंट को शेयर करके आप उनसे अपने को उनको जोड़ सकते हैं और उनकी BSc सेमेस्टर की तैयारी आसानी से हो सकती है, ठीक। और अगर आपको पीडीएफ नोट्स की रिक्वायरमेंट है, आवश्यकता है, तो आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाइए। टेलीग्राम से जुड़ने के लिए सिंपल प्रोसेस है, आप हमारे WhatsApp number nine five nine eight three zero eight zero four four पर जैसे ही व्हाट्सएप के थ्रू मैसेज करेंगे आपको एक लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप क्या कर सकते हैं, टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं और पीडीएफ नोट्स को प्राप्त कर सकते हैं। या फिर आप टेलीग्राम पे डायरेक्ट bscbiowallah, ठीक, डायरेक्ट bscbiowallah टाइप करके आप हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं, ठीक। चलिए मिलते हैं अगले लेक्चर में, किसके साथ, कैस्टर ऑयल के साथ।